Hello friends, welcome to my channel green house. और आज का हमारा पौधा है तुलसी का पौधा। हर पौधे के ऊपर काम करने के लिए, उसकी ग्रोथ को बढ़ाने के लिए, उसकी फ्लावरिंग को बढ़ाने के लिए एक सही टाइम होता है। अगर सही टाइम पर हमने पौधे के ऊपर काम कर लिया तो हमारा पौधा अच्छी ग्रोथ करता है। इसी तरीके से हमारे तुलसी के पौधे के लिए ये जो आने वाला टाइम है, जो कि बारिश का टाइम है, वो सबसे बढ़िया टाइम है इसकी ग्रोथ को बढ़ाने का। बारिश का टाइम एक ऐसा टाइम होता है जब हमारी तुलसी सबसे बढ़िया ग्रोथ करती है। ये एक बहुत सही टाइम है तुलसी के पौधे के ऊपर कुछ काम करने का। अगर ये काम आपने अपने तुलसी के पौधे पर कर लिया तो आपकी तुलसी कुछ ही दिन में बरगद की तरह घनी हो जाएगी और हज़ारों मंजरियों से भर जाएगी। तो फ्रेंड्स, आज से ही आप अपनी तुलसी के ऊपर ये कुछ ज़रूरी काम करने शुरू कर दीजिए। अगर आपके एरिया में बारिश शुरू हो गई है, क्योंकि कुछ जगहों पर बारिश होने लगी है, तब भी आप इस काम को अपने तुलसी के ऊपर कर सकते हैं। या फिर अभी आपके एरिया में बारिश शुरू नहीं हुई है तो 10-12 दिन और बचे हैं बारिश शुरू होने में, तो ये कुछ ज़रूरी टिप्स हैं जिसका आप अपने तुलसी के पौधे के ऊपर ध्यान ज़रूर रखें। टिप्स नंबर वन, अगर आपने आपके तुलसी के पौधे को धूप से बचाने के लिए किसी ऐसी जगह पे रखा है जहाँ पर बारिश का पानी उसको नहीं मिल रहा है, तो आप अपनी तुलसी को इस समय ऐसी जगह पे रख दीजिए जहाँ पर बारिश का पानी उसको मिलता रहे, क्योंकि जितनी अच्छी मात्रा में आपकी तुलसी के पौधे को बारिश का पानी मिलेगा, आपकी तुलसी उतनी ही तेज़ी से घनी होगी, उतनी ही तेज़ी से ग्रो करेगी और ज़्यादा से ज़्यादा नई ब्रांचेस और नई पत्तियाँ निकालेगी। टिप्स नंबर टू, अगर आपकी तुलसी के पौधे में कोई ब्रांच सूख गई है, इसकी मंजरियाँ सूख गई हैं, तो सही टाइम है कि इन मंजरियों को, इन ख़राब होती हुई सूखी ब्रांचेस को आप अपने तुलसी के पौधे से ज़रूर हटा दीजिए। या फिर इसकी कोई पत्ती पीली पड़ गई है, सफ़ेद हो रही है, इसके ऊपर फंगस लग गया है, तो उनको भी आप ज़रूर से हटा दीजिए, क्योंकि अगर कोई फंगस लगी पत्ती आपके पौधे में बनी हुई है तो बारिश में ये समस्या आपके पौधे के ऊपर और ज़्यादा बढ़ जाएगी और फंगस बढ़ जाएगा आपकी तुलसी के पौधे के ऊपर। इसके साथ ही कीड़े आकर भी लगने शुरू हो जाते हैं, क्योंकि बारिश में मॉइस्चर बहुत ज़्यादा होता है तो कीड़े भी आसानी से आकर लगते हैं। अगर आपके पौधे में कोई सूखी हुई मंजरी है जो सूख चुकी है तो उन मंजरियों को हटा लीजिए। टिप्स नंबर थ्री, ये जो मंजरियाँ हैं ये वेस्ट नहीं है, इनको ग्रो करने का भी जो सबसे सही टाइम है ये बारिश का ही टाइम है। तो अगर आपके पास ऐसी मंजरियाँ हैं तो इनको किसी भी सिंपल सी मिट्टी में अगर आप बिखेर देंगे तो ये बहुत आसानी से आपके पास सैकड़ों तुलसी के नए पौधे तैयार हो जाएंगे और आप अपने पड़ोसियों को, रिश्तेदारों को भी तुलसी के पौधे बांट सकते हैं। जैसा कि आप ये देख रहे हैं, ये तुलसी के जो पौधे आपको दिखाई दे रहे हैं, इनको मैंने उगाया नहीं है। अभी दो तीन बारिश हुई है जिससे कि जहाँ पर ये तुलसी के बीज गिरे थे वहाँ पर ये नए पौधे निकल कर आ गए हैं। तो बारिश सबसे बढ़िया टाइम है तुलसी के नए पौधे बनाने के, इसके बीजों को उगाने का।
टिप्स नंबर फोर, इसकी ऊपर साफ़ सफाई करने के बाद ख़राब होती हुई ब्रांचेस को निकालने के बाद नीचे मिट्टी की भी अच्छे से आप सफाई कर लें। अगर इसके अंदर कोई घास वगैरह उग आई है तो इसको भी आप हटा दीजिए, क्योंकि जैसे जैसे बारिश होगी तो ये जो घास है वो तेज़ी से जड़ पकड़ लेगी, तो इसको निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो फ्रेंड्स, कुछ लोगों को लगता है कि सिर्फ खाद ही हर समस्या का सॉल्यूशन है। पौधे की साफ़ सफाई और उसके ऊपर सही टाइम पर कुछ काम करना बहुत ज़रूरी होता है, तभी हमारा पौधा ओवरऑल हेल्दी रहता है और अच्छी ग्रोथ करता है। इस समय आप अपने तुलसी के पौधे की ख़राब ब्रांचेस को ज़रूर हटा लीजिए, तभी आपका पौधा ज़्यादा से ज़्यादा नई ब्रांचेस निकालेगा और घना होगा। कुछ लोग अपने तुलसी के पौधे में सिर्फ एक ब्रांच छोड़ देते हैं, वो ब्रांच लंबी होती चली जाती है तो पौधा आपका घना बिल्कुल भी नहीं होगा, सिर्फ लंबा होता चला जाएगा। अगर आपको अपने तुलसी के पौधे को घना बनाना है, ज़्यादा ब्रांचेस आपको इसके ऊपर चाहिए, तो इसकी पुरानी ख़राब होती हुई ब्रांचेस को निकालना बहुत ज़रूरी है। टिप्स नंबर फाइव, अगर आप तुलसी का नया पौधा लेना चाहते हैं तो ये समय सबसे अच्छा है आपकी तुलसी का नया पौधा लेने का, या फिर अगर आप उसको रिपोर्ट करना चाहते हैं, नई मिट्टी में लगाना चाहते हैं, गमला बदलना चाहते हैं, तो ये भी एक सबसे बढ़िया टाइम है तुलसी के पौधे को रिपोर्ट करने का। टिप्स नंबर सिक्स, पौधे की मिट्टी में कोई भी fertilizer देने से पहले आप इसकी मिट्टी की अच्छे से गुड़ाई ज़रूर कर लीजिए। मिट्टी की ड्रेनेज अच्छी होनी चाहिए बारिश के टाइम। मिट्टी ऐसी इस्तेमाल करें जिसमें पानी लंबे टाइम तक ना रुके। अगर आप नए पॉट में अपने पौधे को लगा रहे हैं या फिर पुराना पौधा लगा रहे हैं तो इसमें आधी मिट्टी और आधा कंपोस्ट रखें। कंपोस्ट आप कोई भी ले सकते हैं जो कि आपको आसानी से मिल जाए। कंपोस्ट और मिट्टी के अलावा अगर आपको इसकी ड्रेनेज अच्छी रखनी है तो इसके अंदर कोकोपीट या फिर धान का छिलका भी थोड़ी मात्रा में मिला लीजिए। इससे मिट्टी की ड्रेनेज बहुत अच्छी रहती है और पानी हमारे पौधे में नहीं रुकता है। टिप्स नंबर सेवन जो है इसका फर्टिलाइजेशन। तुलसी के पौधे में जो भी fertilizer आप देंगे, fertilizer ऐसा होना चाहिए जिसमें नाइट्रोजन की अच्छी मात्रा हो। जितनी अच्छी मात्रा में तुलसी के पौधे को नाइट्रोजन मिलेगी, आपकी तुलसी के पौधे में उतनी ही ज़्यादा ब्रांचेस आएंगी, उतनी ही ज़्यादा पत्तियां निकल कर आएंगी और जो भी पत्तियां निकल कर आएंगी वो बिल्कुल हरी होंगी। फ्रेंड्स, ये जो मेरा तुलसी का पौधा है ये श्याम तुलसी है जो कि नर्सरी से आपको मिलती है। सबसे कॉमन तुलसी का पौधा होता है वो होती है राम तुलसी, जिसकी पत्तियाँ आपको हरे रंग की मिलती हैं। ऊपर से नीचे तक उसकी सारी पत्तियां हरे रंग की होती हैं, लेकिन जो श्याम तुलसी होती है इसकी पत्तियां जैसे जैसे पुरानी होती चली जाती हैं ये हल्के से श्याम रंग की होनी शुरू हो जाती हैं। किसी भी पौधे में नाइट्रोजन की मात्रा को बढ़ाने के लिए जो सबसे बढ़िया सॉल्यूशन होता है, सबसे बढ़िया organic सॉल्यूशन है, वो है कंपोस्ट। कंपोस्ट आप कोई भी ले सकते हैं जो भी आपके पास हो, जो कि आसानी से आपको अवेलेबल हो जाए, लेकिन जो गोबर की खाद है वो सबसे बढ़िया कंपोस्ट होता है हमारे तुलसी के पौधे के लिए। और यहाँ जो मैंने कंपोस्ट लिया है वो डेढ़ से दो सौ ग्राम है, जो कि मैं अपने बारह इंच के पॉट के लिए इस्तेमाल करूँगी। आप इसकी मात्रा को अपने पॉट के साइज़ के हिसाब से या फिर पौधे की ग्रोथ के हिसाब से भी कम ज़्यादा कर सकते हैं।
गोबर की खाद में काफ़ी सारी मात्रा में नाइट्रोजन होती है, इसके अलावा और काफ़ी सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, तो हमारी तुलसी ओवरऑल काफ़ी अच्छी ग्रोथ करती है। इसका इस्तेमाल आपको सिर्फ महीने में एक बार करना है। जैसा कि आज जून महीने की 22 तारीख है, आज मैं इस कंपोस्ट को अपने पौधे को दे रही हूँ, तो जुलाई महीने में 22 तारीख से पहले मैं कोई भी कंपोस्ट इसके अंदर और नहीं डालूँगी और ना ही कोई और fertilizer मैं अपनी तुलसी के पौधे को दूंगी, क्योंकि ये एक कंप्लीट fertilizer है मेरे तुलसी के पौधे के लिए। तो अगर आपने भी इस समय जून में इसको दे दी तो फिर जुलाई में ही जाकर इसको आपको रिपीट करना है। इसके बाद मैं अपनी तुलसी के पौधे में एक एडिशनल चीज़ यहाँ पर देने वाली हूँ, वो है हल्दी का पाउडर। हल्दी का पाउडर हम सबके घर में होता है। हल्दी का पाउडर देने का फ़ायदा ये है कि तुलसी की जो हमारा पौधा है वो स्वस्थ रहता है, इसके ऊपर कोई भी चींटी फंगस आकर नहीं लगता है। तो इसीलिए आप महीने में एक बार अपने तुलसी के पौधे को एक चम्मच हल्दी पाउडर ज़रूर दे दीजिए। या फिर आपके पौधे में आपको कोई चींटी या फिर कीड़े लगते हुए दिखाई दे रहे हैं तो भी आप इसको अपने तुलसी के पौधे की मिट्टी में छिड़क दीजिए, तो ये जो चीज़ें हैं कीड़े और फंगस तुरंत से ही आपके पौधे से गायब हो जाएंगी। अगर आपके पौधे की पत्तियों में फंगस लग रहा है तो आप हल्दी के पानी का छिड़काव अपने तुलसी के पौधे के ऊपर अगर कर देंगे तो इससे भी तुलसी के पौधे में कोई भी कीड़ा या फिर फंगस नहीं लगता है। ये एक सबसे बढ़िया नेचुरल तरीका है हमारे तुलसी के पौधे को स्वस्थ रखने का। फ्रेंड्स, इसके बाद टिप्स नंबर एट, अगर आपको गोबर के उपले मिल जाते हैं तो गोबर के उपलों से बना लिक्विड fertilizer भी हमारी तुलसी के पौधे के लिए बहुत ही बढ़िया काम करता है। इसके लिए आप गोबर के उपले किसी गांव वाले एरिया से ले सकते हैं। अगर आप गांव में रहते हैं तो फिर आपको ये बहुत ही आसानी से मिल जाएगा, लेकिन अगर आप शहर में रहते हैं तो आपको इसे किसी गाँव वाले एरिया से जाकर लेना पड़ेगा। मैंने खुद एक गाँव वाले एरिया से जाकर काफ़ी सारे उपले लाकर मैंने अपने पास रखा हुआ है, क्योंकि मैं काफ़ी सारे मेरे पास पौधे हैं तो मैं सब में इनका इस्तेमाल करती रहती हूँ। ये जो उपले हैं वो आजकल ऑनलाइन भी बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं। इस लिक्विड fertilizer को बनाने के लिए आप सिर्फ दो तीन टुकड़े इसके ले लीजिए और इसको एक दिन के लिए पानी में भिगो कर रख दीजिए और अगले दिन जो लिक्विड बनकर तैयार होता है इसको आप अपने तुलसी के पौधे में दे दीजिए। ये जो लिक्विड fertilizer है इसको आप दस दिन में एक बार अपने तुलसी के पौधे को दे देंगे तो आपके तुलसी के पौधे की ग्रोथ इससे भी बहुत अच्छी होगी, क्योंकि इससे भी आपके तुलसी के पौधे को भरपूर मात्रा में नाइट्रोजन मिलेगा। अब मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कुछ Homemade सॉल्यूशन। अगर हमारे पास बाहर का मार्केट का कुछ भी नहीं है हमारी तुलसी के पौधे में डालने के लिए, तो हम इसकी नाइट्रोजन की मात्रा को कैसे पूरी करें, अपने तुलसी के पौधे की ग्रोथ को कैसे बढ़ाएं। यहाँ आप जिस चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं वो है चाय की पत्ती। चाय की पत्ती आप एक चम्मच फ्रेश चाय की पत्ती भी ले सकते हैं, जिसका इस्तेमाल आपको महीने में सिर्फ एक बार अपने तुलसी के पौधे के ऊपर करना है, या फिर आप एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर भी ले सकते हैं। इसका इस्तेमाल भी आपको महीने में सिर्फ एक बार आपकी तुलसी के पौधे के ऊपर करना है। ये फ्रेश टी वो टी है जो कि अभी हमने इसकी चाय नहीं बनाई है। इसका इस्तेमाल आपको बहुत ज़्यादा बार बार आपकी तुलसी के पौधे के ऊपर नहीं करना है, क्योंकि इसके अंदर काफ़ी सारे केमिकल और प्रिजर्वेटिव भी होते हैं, तो इसका ज़्यादा इस्तेमाल पौधे को नुकसान कर सकता है। लेकिन अगर आपके पास उबली हुई चाय की पत्ती है तो इससे भी आप एक बहुत ही बढ़िया Homemade कंपोस्ट तैयार कर सकते हैं।
इसको आपको अच्छे से धो करके पहले धूप में सुखा लेना है और इसको डालने से आपकी तुलसी के पौधे को बहुत ही अच्छी मात्रा में नाइट्रोजन मिल जाएगी। तो नाइट्रोजन की कमी पूरा आपके पौधे में हो जाएगा तो हमारी तुलसी ग्रोथ करती रहेगी, नई नई पत्तियाँ निकालती रहेगी। ये एक सबसे बढ़िया Homemade सॉल्यूशन है किसी भी पौधे को नाइट्रोजन की मात्रा देने के लिए। लेकिन इसको इस्तेमाल करने से पहले आप इसको चार पाँच पानी से अच्छे से धो लीजिए। धोने के बाद धूप में इसको ज़रूर सुखाएँ। सुखाने के बाद ही आपको इसका इस्तेमाल आपके तुलसी के पौधे के ऊपर करना है। इसकी मात्रा आप ज़्यादा रख सकते हैं। इसको आप पंद्रह दिन में दो बार आपके तुलसी के पौधे को दे सकते हैं, तीन से पाँच चम्मच आपके पौधे के साइज़ के हिसाब से। अगर इसको आप ज़्यादा भी आपके पौधे में दे देंगे तब भी पौधे को किसी भी तरीके का कोई नुकसान नहीं होता है। ये एक बहुत ही बढ़िया Homemade नेचुरल कंपोस्ट है हमारे पौधे के लिए। तो दोनों ही में से किसी का भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं, फ्रेश टी का भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं, उबली हुई चाय की पत्ती का भी कर सकते हैं, लेकिन मात्रा का आपको ध्यान रखना है क्योंकि काफ़ी सारे लोग मुझे कमेंट करके पूछते रहते हैं कि फ्रेश टी देना है या फिर उबली हुई चाय की पत्ती को देना है। इसके साथ ही महीने में एक बार आप हल्दी पाउडर आपकी तुलसी के पौधे को ज़रूर दें। अगर आप अपने तुलसी के पौधे को स्वस्थ रखना चाहते हैं, कीड़े और फंगस से बचा कर रखना चाहते हैं, तो महीने में एक बार चाहे कोई भी कंपोस्ट आप डालें, चाहे Homemade डालें या फिर मार्केट का डालें, एक चम्मच हल्दी पाउडर अपने तुलसी के पौधे को ज़रूर दें। इसके बाद एक आखिरी टिप जो कि हमारे तुलसी के पौधे की ग्रोथ को बढ़ाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा नई ब्रांच लेने के लिए बहुत ज़रूरी है। जैसे ही आप कोई नया पौधा लगाते हैं या फिर आपने बीज से उगाया है, आप छोटे पौधे को नए पॉट में शिफ्ट कर रहे हैं, उसकी ग्रोथ को आपको बढ़ाना है और आपको ज़्यादा से ज़्यादा आपको अपने तुलसी के पौधे के ऊपर चाहिए, तो जो इसका टिप है इसको आप सबसे पहले हटा दीजिए। अगर आप इसके टिप को हटा देंगे तो आपके तुलसी के पौधे पर आपको ज़्यादा से ज़्यादा ब्रांचेस मिलेगी। जैसे कि आप ये देख रहे हैं, ये एक छोटा सा पौधा था और इसके टिप्स को मैंने हटा दिया है, तो इसके नीचे से दो दो ब्रांचेस निकल कर आ रही है हर ब्रांच में। इसके साथ ही इसके नीचे भी नई ब्रांचेस आनी शुरू हो गई है। ये एक सही टाइम है और सही टाइम पर ये काम तुलसी के पौधे के ऊपर करना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने ये काम नहीं किया तो आपकी तुलसी सिर्फ लंबी होती चली जाएगी और आपको इसके ऊपर कम से कम ब्रांचेस मिलेंगे। जब भी हम किसी पौधे के टिप को हटाते हैं तो इसका ग्रोथ हार्मोन एक्टिवेट हो जाता है और ज़्यादा से ज़्यादा पौधा नई ब्रांचेस निकालता है और आपका पौधा ग्रोथ करता है। ये एक नेचुरल तरीका है तुलसी के पौधे को बिना किसी खाद के ज़्यादा घना बनाने। तो फ्रेंड्स, तुलसी पौधे से रिलेटेड जितनी भी जानकारी मेरे पास थी मैंने सारी की सारी आपको इस वीडियो में शेयर करने की पूरी पूरी कोशिश की है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.